नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल D Farming में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम मक्का की फसल में एक ऐसे खरपतवार नाशक के बारे में बात करेंगे जिसके उपयोग से आपकी मक्का की फसल में उगने वाले सभी प्रकार के दो से तीन पत्ती के खरपतवार बिल्कुल सूख कर ख़त्म हो जाएंगे और इसके उपयोग से आपकी फसल को कोई भी झटका नहीं लगेगा और आपकी भूमि पर भूमि भी ख़राब नहीं होगी। तो वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल जाए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने किसान भाइयों के पास शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे दिए हुए लाल अक्षरों में सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आपको और भी नई नई वीडियो देखने को मिलती रहे। किसान भाइयों, वैसे तो मक्का में बहुत सारी दवाएं आती हैं खरपतवार नाशक के लिए, लेकिन हमारी मक्का में जो कुछ दो से तीन पत्ती का खरपतवार होता है उसके लिए हमें उपयोग में लेना है उत्तम कंपनी के एट्रैक्ट, जिसमें एट्राजिन पचास प्रतिशत डब्ल्यू पी के फॉर्म में आता है। जी हाँ किसान भाइयों, इसमें टेक्निकल एट्राजिन पचास प्रतिशत डब्ल्यू पी के फॉर्म में आता है। उत्तम कंपनी का यह ब्रांड है, इसका उपयोग आपको करना है। किसान भाइयों, इसका आपको छिड़काव करना होता है, यह कोई स्प्रे करने वाला टॉनिक नहीं है, यह केवल आप इसको खाद भी बोल सकते हो। इसको आपको आपकी मक्का की फसल में यूरिया के साथ डालना है। आपने इसका नाम भी सुना होगा, इसमें बहुत सारे ब्रांड आते हैं इसी प्रकार में, जिसमें एट्राजिन पचास प्रतिशत फॉर्म में रहता है और इसकी बहुत सारी कंपनियां मिल जाती है जिसमें केमिकल मिक्स रहता है। किसान भाई, बात करें इसके उपयोग की तो आपको एक एकड़ में 40 से 45 किलोग्राम यूरिया के साथ आपको एक केजी एट्राजिन का उपयोग करना है। तो इसके दोनों को अच्छी तरह आपको मिक्स करना है, उसके बाद आपको आपकी मक्का की फसल में डाल देना है। किसान भाइयों, इसके उपयोग से आपकी मक्का की ग्रोथ भी बढ़ जाएगी और उसमें जो खरपतवार उगता है दो से तीन पत्ती का, जिसमें बोकना प्रमुख होता है, वो खरपतवार धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा और आपकी मक्का एकदम से बड़ी हो जाएगी और खरपतवार नीचे रह जाएगा। एट्राजिन क्या करता है किसान भाइयों, इसको हम यूरिया के साथ डालते हैं, इसका छिड़काव करते हैं तो यह खरपतवार की चाल को एकदम रोक देता है और यूरिया डालने से यूरिया क्या करता है कि मक्का की चाल को एकदम बढ़ा देता है, जिससे मक्का बड़ी हो जाती है और खरपतवार छोटा रह जाता है, तो खरपतवार नीचे गलकर दबकर ख़त्म हो जाता है। किसान भाइयों, बात करें इसके प्राइस की तो एक किलो एट्राजिन की प्राइस आपको तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये पड़ती है, तो इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है। तो आप इसका उपयोग कर आपकी फसल में उगने वाले सभी प्रकार के खरपतवार को ख़त्म कर सकते हो। किसान भाइयों, एट्राजिन में वैसे तो बहुत सारे ब्रांड में यह मौजूद रहता है, इसकी अलग अलग कंपनियां भी आती है, तो हमने तो उत्तम कंपनी के एट्रैक्ट का उपयोग किया है, इसमें एट्राजिन पचास प्रतिशत डब्ल्यू पी फॉर्म में है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान पर बटन दबाएं। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान। Thanks for watching D farming. जय हिंद।